जय हिंद फ्रेंड्स, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel mission airforce पे। तो फ्रेंड्स, हमने fix preposition के लिए जो स्पेशल सीरीज चलाई थी, तो इसमें हमने प्लेलिस्ट भी बना दी है और वहाँ पे आपको इसकी सभी वीडियोज मिल जाएंगी। तो इसमें हमारी मोस्ट इम्पोर्टेंट 85 यहाँ पे कंप्लीट हो चुकी है और इस वीडियो में कुछ बची हुई हम यहाँ पे इम्पोर्टेंट आपकी फिक्स प्रीपोजिशंस को डिस्कस करेंगे। तो फ्रेंड्स, सभी वीडियोज को देखिए। यहाँ पे सभी वीडियोज को देखने के बाद कोई भी प्रीपोजिशन <clears throat> आपके एग्जाम में बाहर जाने वाला नहीं है, यानी इन्हीं में से आपके एग्जाम में प्रीपोजिशन आने वाली है। तो फ्रेंड्स, इसमें हम कुछ इंपॉर्टेंट बचे हुए को देखते हैं और इस वीडियो को कंप्लीट देखने के बाद फिर भी आपको ऐसा लगता है कोई fix preposition यहाँ पे छूट गई है इस सीरीज से बाहर, तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो कि ये वाली प्रीपोजिशन आपने नहीं कराई। तो आप सभी अपने अपने स्तर पे कमेंट कीजिए, तो एक वीडियो में सेपरेट उसी का बना दूंगा जो यहाँ पे छूट जाती है, रह जाती है। तो आपको कमेंट करना है कि आपके अनुसार कौन सी जो मोस्ट इम्पोर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए, और वो मैंने इन सभी पार्ट्स के अंदर नहीं बताया। तो ये इसका हमारा पार्ट क्या है, 9 है। तो देखते हैं आज का हमारा मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख रहे हो कि यह है क्वेश्चन नंबर 86, यानी 85 तक हमारे इसमें 8 पार्ट्स में वीडियो में कंप्लीट हो चुके हैं। तो आप सभी वीडियोस को देखिए, प्लेलिस्ट बना दी गई है, आपको यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी। तो फ्रेंड्स, तो देखिए क्वेश्चन है आपका, you should never put up dash injustice. तो देखिए फ्रेंड्स, जो पुटअप है इसके साथ जो विद प्रीपोजिशन का यूज किया जाता है, पुटअप विद होता है यानी सहन करना, tolerate. Put up with tolerate होता है सहन करना। तो you should never put up with injustice, यानी तुम्हें कभी भी अन्याय का यहाँ पे सहन नहीं करना चाहिए, अन्याय को, इनजस्टिस को। तो you should never put up with injustice, तो option number C correct answer हो जाएगा। पुट अप के साथ विद का यूज किया जाता है, इसका अर्थ होता है सहन करना, टॉलरेट। तो देखते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 87 है, लेकिन उससे पहले यदि आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए इसी प्रकार से वीडियोज़ के लिए और Airforce से रिलेटेड लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन के लिए। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 87 है, perhaps in these days she is indignant dash me. तो देखिए फ्रेंड्स, इंडिग्नेंट का अर्थ होता है नाराज होना, तो नाराज होना इसका अर्थ होता है। तो इंडिग्नेंट के साथ विद और एट दोनों ही प्रीपोजिशन का यूज किया जाता है। इंडिग्नेंट विद होता है समवन, यानी किसी के साथ नाराज होने के लिए विद का यूज किया जाता है, और किसी वस्तु पे नाराज होने के लिए यहाँ पे एट का यूज किया जाता है। तो इंडिग्नेंट विद समवन और इंडिग्नेंट एट समथिंग यहाँ पे होता है, तो यहाँ पे हो जाएगा विद। तो ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आंसर होगा, perhaps in these days she is indignant with me. तो देखते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन।
तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 88 है, क्वेश्चन है E he is accustomed dash smoking. तो देखिए फ्रेंड्स, अक्यूस्टोम्ड के साथ फिक्स जो प्रीपोजिशन है वो टू यहाँ पे यूज किया जाता है। Option number D correct answer है। अक्यूस्टोम्ड टू होता है आदि होना। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे ध्यान रखने वाली बात ये भी है कि अक्यूस्टोम्ड हो गया आपका, गिवन टू हो गया, गिवन के साथ भी टू प्रीपोजिशन का यूज होता है जिसका अर्थ होता है आदि होना। तो अक्यूस्टोम्ड टू, गिवन टू और हैबिचुएटेड टू, तो इन सभी का अर्थ होता है आदि होना, अभ्यस्त होना। तो इन सभी के साथ जो fix preposition यूज होती है वो तो होती है टू, यानी आदि होना, और उसके बाद यहाँ पे जीरेंट फॉर्म का यूज किया जाता है, यानी यहाँ पे आईएनजी वाली फॉर्म का यूज किया जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 89 है, Viratnagar is famous dash its ice cream. तो देखिए फ्रेंड्स, फेमस के साथ जो fix preposition का यूज किया जाता है वो होती है फॉर। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आंसर है। फेमस फॉर होता है प्रसिद्ध होना, तो प्रसिद्ध के लिए यहाँ पे फॉर का यूज किया जाता है। Viratnagar is famous for its ice cream. तो देखिए फ्रेंड्स, जो विराटनगर है ये मेरा गांव है और ये आइसक्रीम के लिए फेमस है, तो जब कभी आना हो आइसक्रीम को यहाँ पे चेक जरूर कीजिएगा। तो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 90 है, you are hankering dash uniformity. तो देखिए फ्रेंड्स, यूनिफॉर्मिटी होता है वर्दी, तो वर्दी होता है यूनिफॉर्मिटी। तो हैंकरिंग, तो देखिए फ्रेंड्स, हैंकरिंग के साथ जो प्रीपोजिशन यूज होती है वो होती है after. Option number B correct answer है। हैंकरिंग आफ्टर होता है किसी चीज़ की इच्छा करना, बहुत ज़्यादा किसी चीज़ के पीछे दौड़ना, भागना, इच्छा करना। तो आप सभी वर्दी के लिए यहाँ पे मेहनत कर रहे हो, लगातार दौड़ रहे हो, तो you are hankering after uniformity यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। तो फ्रेंड्स ये थे कुछ बची हुई आपकी फिक्स प्रीपोजिशंस, और यहाँ पे आपके 90 फिक्स प्रीपोजिशंस मैंने कंप्लीट की हैं। और फिर भी आपको लगता है कि कोई fix preposition यहाँ पे छूट गई है तो कमेंट बॉक्स में आप बता दीजिए, सेपरेटली उसका यहाँ पे मैं वीडियो बना दूंगा। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।